इसमें ज़्यादा खर्च नहीं आएगा। इसका फूल दिखाया जाएगा।
दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है, क्योंकि दोस्तों कुछ दिन पहले हमने अपने चैनल के ऊपर ये वाली वीडियो अपलोड की थी और इस वीडियो के अंदर हमने आपको बताया था कि करेजी किस तरीके से लगानी चाहिए और किस तरीके से दोस्तों करेजी के अंदर दाना भरना चाहिए और दाने के अंदर कितना खर्चा आता है टोटल अगर हम करेजी में दाना डलवाते हैं। तो इसकी पूरी वीडियो दोस्तों हमने अपने चैनल पर अपलोड की थी। तो हमारे पास में दोस्तों बहुत सारे कमेंट आए थे कि इसकी फाइनल वीडियो अपलोड कीजिए। तो दोस्तों आपकी मोहब्बत की वजह से ये वीडियो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। तो इस वीडियो के अंदर आप समझ सकते हैं कि जो मकान के अंदर वेस्टेज बच जाती है उससे किस तरीके से अपने मकान के अंदर बहुत ही ज़्यादा अच्छे अच्छे डिज़ाइन बनवा सकते हैं। तो इस वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। इस वीडियो के अंदर आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा और आपकी जो मकान के अंदर मार्बल लगने के बाद में दोस्तों वेस्टेज बच जाती है, जिसको करेजी बोलते हैं, उससे आप मार्बल से भी ज़्यादा खूबसूरत डिज़ाइन निकलवा सकते हैं। तो इस वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जिस मकान के अंदर हमने ये डिज़ाइन बनाए हुए हैं करेजी के अंदर, उस मकान के पास में हम आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप बाहर से इसकी खूबसूरती देख सकते हैं कि इसको किस तरीके से डिज़ाइन किया गया है और इसका यहाँ से आप देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत लुक आ रहा है। तो इसी मकान के अंदर दोस्तों हमने पूरा काम किया है। तो जो हमने अंदर काम किया था, मार्बल लगाया था, उसकी जो टूट फूट बच गई थी करेजी, उसी से हमने यहाँ पे ये डिज़ाइन बनाए हुए हैं। तो यहाँ पे जितने भी दोस्तों हमने डिज़ाइन बनाए हुए हैं, इनकी पूरी टोटल वीडियो हमारे चैनल पर मौजूद है। तो आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ पे देख करके अपने मकान के अंदर डिज़ाइन बनवा सकते हैं। तो ये वाला जो डिज़ाइन है दोस्तों वो नंबर एक के नाम से आपको हमारी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और बहुत ही आसान डिज़ाइन है ये। तो आप चाहें तो आप इसको अपने मकान के अंदर देख करके बनवा सकते हैं। और इसी तरीके से दोनों साइड में हमने ये वाला डिज़ाइन लिया हुआ है, तो इसको भी आप बनाना सीख सकते हैं।
और मेन फ्रंट के बिल्कुल बीच में हमने इसके अंदर welcome बनाया हुआ है। और इस welcome को हमने किस तरीके से बनाया है और किस तरीके से इस welcome के निशान लगाए जाते हैं, इसकी पूरी वीडियो डिस्क्रिप्शन में दो नंबर के नाम से आपको मिल जाएगी। तो बहुत ही खूबसूरत और आसान डिज़ाइन है दोस्तों, इसको भी आप अपने मकान के अंदर बनवा सकते हैं या अगर आप मिस्त्री हैं तो वहाँ से जाके आप सीख सकते हैं कि किस तरीके से हमने इसको बनाया है। बीच welcome में लाल और इसके आसपास में पीला कलर मिलाया हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बीच में है बिल्कुल डिज़ाइन और इसकी जो खूबसूरती है वो आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। और अगर दोस्तों आप इसको बनाना चाहते हैं तो आप सिर्फ यहीं से देख करके इसको बना सकते हैं, क्योंकि इसकी पूरी वीडियो हमारी डिलीट हो चुकी थी, तो इसीलिए इसकी वीडियो हम अपने चैनल पर अपलोड नहीं कर पाए। तो आप अगर इसको बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं देख करके इसी तरीके से, या अगर आप अपने मकान के अंदर बनवाना चाहते हैं तो वहाँ पे बनवा सकते हैं। और जो हमारा तीसरा डिज़ाइन है दोस्तों वो ये वाला है और इसकी भी पूरी वीडियो हमने अपने चैनल के ऊपर अपलोड की हुई है। तीन नम-, तीन नंबर के नाम से दोस्तों ये वाला डिज़ाइन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती है। इसके अंदर दोस्तों हमने लाल कलर का दाना भरा हुआ है और इसमें आसपास में वाइट कलर का मार्बल भी लगाया हुआ है और बीच-बीच में ग्रेनाइट लगाया हुआ है। तो यहाँ से आप इसकी खूबसूरती देख सकते हैं। और बीच में दोस्तों इसके अंदर हमने वाइट कलर की टिकली डाली हुई है। और इसी तरीके से जो हमारा चौथे नंबर का डिज़ाइन है वो इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। और इस डिज़ाइन को किस तरीके से बनाना चाहिए चार नंबर के नाम से दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसके अंदर भी दोस्तों हमने लाल कलर का दाना भरा हुआ है और बीच में भी एक टिकली इसके अंदर डाली हुई है हमने। और दोस्तों इनकी खूबसूरती आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत डिज़ाइन है ये। और दोस्तों पाँच नंबर के नाम से ये वाला डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसके बीचम बीच दोस्तों एक वाइट कलर की टिकली हमने डाली हुई है। हो सकता है वो नीचे दबी हुई हो या किसी बच्चे वगैरह ने फेंक दी हो, जिसकी वजह से दोस्तों इसके अंदर खूबसूरती थोड़ी कम आ रही है। आप अगर इस डिज़ाइन को दोस्तों हमारी पूरी वीडियो के अंदर देखना चाहते हैं या बनाना सीखना चाहते हैं या अपने मकान के अंदर बनवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों पाँच नंबर के नाम से ये वाला डिज़ाइन आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके बीच में बिल्कुल एक टिकली हमने डाली हुई है वाइट कलर की, जिससे कि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती देखने को मिल पा रही है।
तो इस तरीके का डिज़ाइन दोस्तों आप भी अपने मकान के अंदर बनवा सकते हैं। और इसमें भी वाइट और ब्लैक ग्रेनाइट इस्तेमाल किया हुआ है हमने। और इसी तरीके से दोस्तों हमारा जो छठे नंबर का डिज़ाइन है वो ये वाला डिज़ाइन है और ये डिज़ाइन भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। तो आप इसकी खूबसूरती भी देख सकते हैं। और इस वाले डिज़ाइन को हमने किस तरीके से बनाया है, ये वाला डिज़ाइन बनाना भी दोस्तों आप सीख सकते हैं या अपने मकान के अंदर बनवा सकते हैं। और ये छः नंबर के नाम से आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसके अंदर भी वाइट और ब्लैक कलर का मार्बल इसके अंदर लगाया हुआ है, जो कि छोटे छोटे पीस करके इसके अंदर डाले हुए हैं दोस्तों। तो ये वाला डिज़ाइन भी बहुत ही खूबसूरत है। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर देना। और यहाँ पे दोस्तों एक ये वाला डिज़ाइन है, ये भी बहुत ही सादा डिज़ाइन है और इसके अंदर भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती है। तो इस वाले डिज़ाइन की पूरी वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगी। और अगर आप डिस्क्रिप्शन में देखना चाहते हैं तो सात नंबर के नाम से दोस्तों ये वाला डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस वाले डिज़ाइन को भी आप बनवा सकते हैं। और ये छोटे-छोटे डिज़ाइन भी हमने बनाए हुए हैं, जिस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत करेजी दोस्तों यहाँ पे लगी हुई है। और दोस्तों जितने भी डिज़ाइन हम आपको दिखा रहे हैं, हो सकता है आपने आज से पहले कभी ऐसे डिज़ाइन करेजी के अंदर ना देखे हों। और दोस्तों जब भी आप अपने मकान के अंदर करेजी लगवाते हो तो उसके अंदर एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि हमेशा करेजी के अंदर छोटे पीस लगवाने चाहिए। अगर करेजी के अंदर हम बड़े पीस लगवाते हैं तो उसके अंदर खूबसूरती बहुत ही कमी के साथ में आती है, लेकिन अगर हम छोटे पीस लगाते हैं तो उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती देखने को मिल जाएगी। और इस चौक का जो बीच का हिस्सा है उसके अंदर थोड़ा अलग तरीके से हमने मार्बल लगाया हुआ है। तो इसके चारों तरफ बारह इंची का एक बॉर्डर दिया हुआ है हमने वाइट कलर का, और इसके बीच में ब्लैक मार्बल लगाया हुआ है। तो जब दोस्तों हम इसको ख़रीदने के लिए गए थे तो हमें अंदाज़ा यह था कि इसके अंदर खूबसूरती बहुत ही कमी के साथ में आएगी, लेकिन दोस्तों घिसाई होने के बाद में इसकी शाइनिंग आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती इसके अंदर आ पा रही है। और इसके जो रेशे हैं वो बहुत ही ज़्यादा चमक रहे हैं। तो इस तरीके का मार्बल भी आप अपने मकान के अंदर कहीं-कहीं लगवा सकते हैं। अगर इस मार्बल को सारे में लगवाते हैं तो अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन थोड़े एरिया में आप इसको कहीं पे भी एडजस्ट कर सकते हैं।
और दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मेहनत से हमने यहाँ पे डिज़ाइन बनाए हुए हैं और इनकी सारी वीडियो अलग-अलग तरीके से हमारे चैनल पर मौजूद है। तो आप भी इस तरीके का डिज़ाइन अगर बनवाना चाहते हैं तो बनवा सकते हैं और अगर आप हमारे से काम करवाना चाहते हैं तो आप हमसे भी काम करवा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको नंबर मिल जाएगा, वहाँ से आप हमें राब्ता कर सकते हैं। तो खूबसूरती आप देख पा रहे हैं कितनी खूबसूरती इनके अंदर आ रही है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना और अगर आपको कोई बात मालूम करनी हो तो आप कमेंट करके हमसे मालूम कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस करके रखना, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हम आप तक पहुंचाते रहते हैं। तो शुक्रिया दोस्तों, मिलते हैं अगली किसी वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।